घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में जो नुस्खा हम आपके लिए लेकर आए हैं, उस नुस्खे के इस्तेमाल से आप अपने बालों को लंबा, घना, मजबूत और चमकदार बना सकते हैं, और वो भी बहुत ही आसान तरीके से और नेचुरल तरीके से। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, शैम्पू हमारी ज़िंदगी का एक बहुत ही अहम हिस्सा है जो हम सभी इस्तेमाल करते हैं नहाने के वक्त अपने बालों को शैम्पू करने के लिए, बालों को साफ़ करने के लिए, बालों को धोने के लिए। दोस्तों, आजकल मार्केट में काफ़ी प्रोडक्ट उपलब्ध है, शैम्पू उपलब्ध है और बड़े-बड़े दावे भी करते हैं कि वो आपके बालों की तमाम समस्याओं से छुटकारा आपको दिला सकते हैं। लेकिन दोस्तों, उनमें अधिकतर शैम्पू हानिकारक केमिकल से भरे हुए होते हैं, जिनके इस्तेमाल से बाल और भी ज़्यादा बेजान होकर, रूखे सूखे होकर टूटने लगते हैं। दोस्तों, चाहे यदि हम चाहें और आप भी चाहें तो जो रेगुलर शैम्पू आप हमेशा यूज करते आ रहे हैं, उसी में कुछ ऐसी प्राकृतिक चीज़ों को मिलाकर अपने बालों की तमाम समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। और ऐसी ही कुछ चीज़ें आज हम आपको बताने वाले हैं जो बहुत ही इफ़ेक्टिव है, नेचुरल हैं, आयुर्वेदिक हैं, जिससे आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा और आपके बाल नेचुरल तरीके से बन जाएंगे मजबूत, चमकदार, घने और बहुत लंबे। दोस्तों, ये है ग्लिसरीन। आज की जो इंग्रेडिएंट है, जो दो चीज़ें हमें इस्तेमाल करनी है, और वो है एक तो शैम्पू, कोई भी शैम्पू जो भी आप इस्तेमाल करते हैं वो वाला शैम्पू लें। दोस्तों, हमने जो शैम्पू लिया है वो है डव शैम्पू, जो हम भी यूज करते हैं अपने घर में। ये डव शैम्पू लिया है हमने, और ये डव शैम्पू आप कटोरी में, कांच की कटोरी में उतना निकाल लें जितनी आपको ज़रूरत है, जितने आपके बालों में लगने वाली है, और उसमें आप आठ से दस या फिर दस बूंद तक आप डाल सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आठ से दस बूंद आप लें ग्लिसरीन की और इसको डालकर शैम्पू में अच्छे से मिक्स कर लें, और मिक्स करने के बाद अपने बालों को शैम्पू करें, जैसे आप हर रोज़ या जब भी आप नहाने के वक्त अपने बालों को शैम्पू करते हैं, इसी तरह से अपने बालों को शैम्पू करना है। ठीक है, ये ग्लिसरीन की आठ से दस बूंद मिलाकर इसमें इसको अच्छे से मिक्स कर लें, और ये शैम्पू इस तरह से आपके मिक्स होने के बाद आपके बालों की संपूर्ण कंप्लीट हेल्थ के लिए तैयार है। और आप जब भी नहाएं तो इस शैम्पू का इस्तेमाल करें।
ग्लिसरीन एक ऐसी प्राकृतिक चीज़ है जिसे आप अपने मन चाहे शैम्पू में मिलाकर अपने बालों में लगाएंगे तो बाल बिखरे बिखरे रहने के बजाय सुलझे और बहुत ही अच्छे मैनेजेबल होंगे। साथ ही ग्लिसरीन के इस्तेमाल से आपकी जो सिर की त्वचा है वो हाइड्रेटेड रहेगी और आपके बालों की तमाम समस्याओं से ये नुस्खा आपको छुटकारा दिला देगा। आपके बालों में यदि डैंड्रफ है, रूसी है तो वो भी इसके इस्तेमाल से गायब हो जाएगी और आपके बाल नेचुरल तरीके से लंबे, घने, मजबूत और शाइनिंग होने लगेंगे। आप अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आप इसको हफ्ते में तीन बार, चार बार इस्तेमाल कर सकते हैं और कम से कम तीन बार तो आप इसको ज़रूर इस्तेमाल किया करें हफ्ते में। ठीक है, जब भी आप नहाएं तो इस चीज़ का इस्तेमाल कर लें, इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है, सबसे बड़ी बात यह है। और ग्लिसरीन आप किसी भी मेडिकल स्टोर से आप ख़रीद सकते हैं, बहुत आसानी से मिल जाने वाली बहुत ही सस्ती सी दवा है और ये आपको आसानी से मिल जाएगी। तो ये था दोस्तों एक ऐसा उपाय जो आपके बालों की तमाम हेल्थ, तमाम प्रॉब्लम को दूर करके आपके बालों की नेचुरल तरीके से आपके बालों को हेल्दी बनाए रखेगा। और इसको इस्तेमाल करें, अपनी लाइफ में इसको शामिल करें और अपने बालों को यूं ही खूबसूरत और हेल्दी बनाए रखें। दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपाय के साथ। यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और यदि आपको हमारी ये वीडियो और ये बताया हुआ टिप्स बालों से रिलेटेड जो हमने आपको नुस्खा आज बताया है ये आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी ही फिर लौटेंगे, तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।